नमस्कार, लोकसभा टीवी में आपका स्वागत है। SAMVAAD में आज आप जिनसे मिलने जा रहे हैं उनके नाम और काम दोनों की काफ़ी चर्चा है, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि उनके काम से ज़्यादा लोग उनको जानते हैं। मेरे साथ हैं इस वक्त केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी। नितिन जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आपके ही काम की इतनी चर्चा क्यों है, और जितने भी मंत्री आपकी सरकार में अगर मैं बात करती हूँ तो एक बार ज़रूर कहते हैं कि आप नितिन जी के काम को देखिए, क्या वजह है इसके पीछे?
ये तो मैं नहीं बता सकता, इसमें मुझे कुछ पता नहीं है, पर मुझे पार्टी ने और प्रधानमंत्री जी ने जो जिम्मेदारी दी है वो मेरे डिपार्टमेंट में मैं कैसे अच्छी डिलीवरी दूँ, इसकी मैं रात दिन कोशिश करते रहता हूँ। अड़चने और समस्याएं होती हैं, कठिनाई भी होती है, पर मेरा विश्वास है कि कोई चीज़ असंभव नहीं है। अगर हम प्रयास करेंगे तो असंभव चीज़ को भी संभव में परिवर्तित कर सकते हैं। और इसलिए मैं जो कुछ काम करता हूँ इसका श्रेय कोई मुझे नहीं है। हमारे सेक्रेटरी रात दिन काम करते हैं, एनएचएआई के मेंबर्स काम करते हैं, इंजीनियर्स काम करते हैं, प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स काम करते हैं, अधिकारी काम करते हैं, राज्य सरकार का हमको सहयोग मिलता है क्योंकि लैंड एक्विजिशन उनके बिना नहीं होती, उनके साथ फॉलोअप करते हैं। मिले जुले हम सबके प्रयासों का ये यश है, पर मंत्री करके इसका क्रेडिट मुझे मिलता है। हमारे राज्य मंत्री भी काम करते हैं, हम सब लोग मिलकर एक टीम के रूप में काम करते हैं और जो दायित्व प्रधानमंत्री जी ने हमको दिया है पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो और दूसरा एक फ़ायदा भी है कि मेरे डिपार्टमेंट में मुझे मौका है कि मैं रोड बना हुआ दिखा सकता हूँ, टनल दिखा सकता हूँ, नदी का काम दिखा सकता हूँ, इरिगेशन का दिखा सकता हूँ, इलेक्ट्रिक कार दिखा सकता हूँ। हेल्थ मिनिस्ट्री क्या दिखाएगी, कल्चरल मिनिस्ट्री क्या दिखाएगी, एजुकेशन मिनिस्ट्री क्या दिखाएगी।
दिखा नहीं सकते वो।
वो भी मंत्री बहुत काम करते हैं, परिश्रम करते हैं, मेहनत करते हैं। पेट्रोलियम मिनिस्ट्री बहुत काम करती है, ऊर्जा मंत्री
तो मतलब एक अच्छ, बहुत अच्छा पोर्टफोलियो आपको मिला इसलिए इतना।
नहीं, ऊर्जा मंत्री है, रेलवे वाले सब काम करते हैं और सबके काम का ही मिला जुला परिणाम है कि सरकार के प्रति अच्छी साख है। प्रधानमंत्री के नेतृत्व में सभी काम करते हैं। पर मुझे एक एडवांटेज मिला है कि मैं रोड एक बार हो गया, अभी कल चौदह लेन का रोड किया तो लोगों ने देखा तो नेचुरली उसका फ़ायदा होता है। फिर रिंग रोड बनाया दिल्ली का, मैं कह रहा था लोग हंस रहे थे, मैं कह रहा था कि दिल्ली का पोल्यूशन में ख़त्म करेंगे हम लोग, दिल्ली का ट्रैफिक जाम ख़त्म करेंगे। अब आज अखबार में आया कि पचास हज़ार ट्रक बाहर के बाहर चली गई। अब जब हरियाणा वाला रोड भी बन जाएगा तो मैं आपको बताता हूँ दिल्ली बिल्कुल एकदम अच्छी हो जाएगी, प्रदूषण भी कम होगा।
लेकिन नितिन नितिन गडकरी जी 48 महीनों की उपलब्धियों को किस तरीके से देखते हैं? इन चार सालों में जो सबसे बड़ी उपलब्धियां हैं सरकार की वो क्या हैं?
देखिए, कोई भी चीज़ परफॉर्मेंस के कंपैरिजन के बिना ध्यान में नहीं आती। 48 साल नेहरू जी, राजीव जी, इंदिरा जी, गांधी परिवार को कार्य करने का मौका मिला और 48 महीने मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार चली। मुझे लगता है इसका कंपैरिजन होना चाहिए गांव, गरीब, मजदूर और किसान के लिए क्या फ़र्क पड़ा है। अगर ये 48 साल में जो नहीं हुआ वो अगर हमने 4 साल में करके दिखाया, 48 महीनों में करके दिखाया, तो निश्चित रूप में हम उसके लिए पात्र हैं कि हम बोल सकते हैं कि हमने विकास का काम किया। जैसे मैं उदाहरण दे रहा हूँ, कितने गरीब लोग थे जिनके यहाँ गैस की सिगड़ी और चूल्हे नहीं थे, 8 करोड़ की संख्या है। हमने पहली बार योजना ली और जहाँ हमारी माँ बहनों के आंखों में धुआं जाता था, कोयला और लकड़ी जलाने से घर में धुआं होता था। मुझे याद है मैं एक बार धनबाद गया था, पूरा गांव में ऐसा धुआं दिखता था क्योंकि कोयला जलाते थे। अब सब जगह पर गैस आ रहा है, गैस की सिगड़ी और सिलेंडर आ रहा है। अब किसी के कैटरेक्ट से ऑपरेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमारी माँ बहनों की। अब 8 करोड़ लोगों को ये जब बेनिफिट मिलेगा, क्या ये देश के लिए अच्छे दिन नहीं है? मुझे बताइए, लोग बैंकों में नहीं जाते थे, साहूकार से पैसा लेते थे। 3 करोड़ बैंकों में अकाउंट थे, आज 31 करोड़ लोगों के बैंकों में अकाउंट है। 80,000 करोड़ के डिपॉजिट किए उन्होंने, डिपॉजिट किए और बैंक में उनको एक्सीडेंटल इंश्योरेंस भी मिला है, अटल पेंशन योजना भी कुछ जगह फ़ायदा हुआ है। या मुझे बताओ, उनके लिए अच्छे दिन नहीं आए हैं? प्रधानमंत्री सिंचाई योजना में हम 1 करोड़ 88 लाख हेक्टेयर ज़मीन पानी के नीचे लाना चाहते हैं, उसमें से करीब 50 लाख हेक्टेयर ज़मीन आज पानी के नीचे आ रही है। क्या ये अच्छे दिन नहीं आए हैं जो किसानों के खेत को पानी मिल रहा है? फसल बीमा योजना में किसानों का फ़ायदा हुआ। 1 करोड़ गरीबों को इस 4 साल में भी शुरुआत हुई है, पक्के मकान खुद के मिल गए। जो लैंडलेस थे, होमलेस थे, क्या उनके लिए अच्छे दिन नहीं आए हैं? प्रदूषण को कमी किया, फ्यूल बचा, क्या उनके लिए अच्छे दिन नहीं आए? देखिए, बहुत सी बातें हुई, पर जनता की अपेक्षा की 100% बातें हुई है क्या? नहीं हुई। और 100% बातें होना संभव ही नहीं होता, क्योंकि जितना आप काम करते हो उतनी नई अपेक्षा ऐड होती जाती है। पर एक बात जरूर है कि पिछली सरकार की तुलना में इस साल के कामों में काफ़ी बड़े काम हुए।
मतलब आप पूरे 100 में से 100 नंबर दे रहे हैं इन 4 सालों में। 48 महीने आप उधर के भी गिन रहे हैं, 48 महीने आप अपने भी गिन रहे हैं।
नहीं, मैं 100 के 100 नहीं दे रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि 48 साल जिनको मिले उन्होंने जितना काम गांव, गरीब, मजदूर, किसान के लिए नहीं किया, उससे ज़्यादा काम 48 महीने में हमारे सरकार ने किया और आगे और काम करेंगे। और इस देश के गांव, गरीब, मजदूर, किसान का कल्याण करके इस देश को भय, भूख, आतंक और भ्रष्टाचार से मुक्त करके हमारे देश को दुनिया की एक महाशक्ति बनाएंगे। क्या ये सच नहीं है कि पहली बार हमारे नेतृत्व मोदी जी के कारण पूरी दुनिया में, वर्ल्ड में क्या भारत का मान सम्मान नहीं बढ़ा? क्या मोदी जी को वर्ल्ड लीडर करके लोग अब रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं? तो ये तो अचीवमेंट है।
इसके बाद और काम करना पड़ेगा।
चलिए एकदम रिसेंट की बात करते हैं। आप तो मीडिया से इतना इंटरेक्ट होते हैं सर कि आपको तो टीआरपी का मतलब बहुत अच्छे से पता है। तो पिछले एक हफ्ते में नितिन गडकरी जी की टीआरपी इसलिए हाई है, एक तो ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे और दूसरा दिल्ली मेरठ जो एक्सप्रेसवे जो सौगात आप आपने दी है और आगे चल करके जो मिलेगी, कितनी बड़ी उपलब्धि आप इसको मान रहे हैं?
देखिए, ये तो उपलब्धि बहुत बड़ी है दिल्ली का ट्रैफिक जाम से और प्रदूषण से मुक्ति देना। इस एक रोड के कारण 27 परसेंट पोल्यूशन, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये टेक्निकल कंसल्टेंट की रिपोर्ट है, और 41 परसेंट ट्रैफिक जाम। फिर अब हरियाणा का होगा, फिर चौदह लेन के कारण कुछ होगा, फिर मैं द्वारका एक्सप्रेस हाईवे सात हज़ार करोड़ का शुरू कर रहा हूँ काम, फिर दिल्ली से सहारनपुर का काम शुरू कर रहा हूँ। अब दिल्ली में मैं चालीस हज़ार करोड़ का काम कर रहा हूँ। अब ये छोटा सा धौला कुआं टू मानेसर, मैं रोज़ हवाई जहाज़ से आता हूँ नागपुर से, रोज़ ट्रैफिक जाम में फंसता था। मैंने कहा एन एच I को जोड़ दो आगे का, ये करो। अब वहाँ भी काम शुरू है, तो वो भी ट्रैफिक जाम। मैंने दिल्ली में स्टडी करा है दिल्ली के ट्रैफिक जाम और पोल्यूशन का, एक कंसल्टेंट, वो रिपोर्ट मैं आपको शेयर करूँगा। और उसके आधार पर मैंने तय किया कि मैं ये सब traffic jam, accident spot improve करूँगा। अब मैं एक मीटिंग बुला रहा हूँ हर्षवर्धन जी और मैं मिलकर, जिसमें एलजी, मुख्यमंत्री दिल्ली के, बाद में दिल्ली के तीनों महापौर, कमिश्नर और डीडीए के चेयरमैन, उनके अधिकारी, और एक प्लान बना रहा हूँ कि जो एनएचआई के रास्ते हैं वो हम सुधारेंगे, ट्रैफिक जाम, एक्सीडेंटल स्पॉट, जो डीडीए के वो सुधारेंगे, कॉर्पोरेशन के वो सुधारेंगे, दिल्ली स्टेट के वो करेंगे। उसके साथ साथ हम लोग ये रोड के साथ नए काम है वो भी करेंगे। फिर दिल्ली में एक तो रोड के बाजू में एक तो फुटपाथ होगी, कंक्रीट ब्लॉक्स हो गए या लॉन होगी, मिट्टी नहीं दिखेगी। और हम सब लोग मिलकर दिल्ली के रोड को वैक्यूम क्लीनर से क्लीन करेंगे ताकि यहाँ मिट्टी न रहे। मिट्टी जब कार्बन डाइऑक्साइड जो उससे मिलती है तो वजन बढ़ता है, पोल्यूशन बढ़ता है, तो मिट्टी पूरी साफ कर देंगे। और इसके साथ जो पराली है जो जलती थी जिससे पोल्यूशन, उसको हम अभी इथेनॉल बनाना है, एक टन पराली से 200 इथेनॉल बनेगा तो वो भी बनेगा। और ये सब करने से फिर इलेक्ट्रिक बसेस आएंगी, इथेनॉल बसेस आएंगी, इलेक्ट्रिक बाइक आएंगी, ऑटो रिक्शा आएंगे, टैक्सी आएंगी।
हम बात करेंगे सर, ये तो आपका तो आप तो आपको तो आइडिया जनरेट करने के लिए ही माना जाता है।
तो इससे दिल्ली नहीं, आपको हम सब लोगों के प्रयासों से, जो दिल्ली के बारे में मैं लंदन में था कॉन्फ्रेंस में, एक ने कहा कि हमने दिल्ली के टिकट बुक किए थे, हमने कैंसिल कर दिया, हम दिल्ली नहीं आएंगे, इतना दिल्ली पोल्यूटेड शहर है। मुझे बहुत बुरा लगा, दिल्ली देश का हृदय स्थान और ऐसी क्यों इमेज हो रही है। तब से मुझे लगा कि दिल्ली को सुधारना चाहिए। और मैं आपको बताता हूँ, आने वाले साल डेढ़ साल में मैं ये कोशिश करूँगा, देखो ये मेरा वादा है, कमिटमेंट है, अब कितना सक्सेस है मुझे मालूम नहीं, हम दिल्ली को ट्रैफिक जाम और प्रदूषण से मुक्ति दिलाएंगे।
क्या बात है, जो सबसे बड़ी जो आज समस्या बनी हुई है उससे मुक्ति मिल जाएगी।
हाँ, अब ये ऑड इवन की कोई ज़रूरत नहीं, ये पूरे हम लोग इसको इस प्रकार से करेंगे कि इससे काफ़ी सुधार हो जाएगा।
सर चौदह लेन ये सुनने में और इसको कहते हैं ना कि अनुभव करना, लेकिन आपने उस सपने को उतारने की जो कोशिश की, मतलब आज आप जब बैठते हैं तो आप सोचते हैं कि ये, क्योंकि मुझे पता नहीं, शायद मैंने भी कुछ रिसर्च किया, दुनिया में भी शायद अब इतनी चौदह लेन कहीं है या नहीं है सर, मुझे मुझे नहीं मिल पाया सर।
मैं भी सोच रहा था, मुझे भी वर्ल्ड में चौदह लेन का पता नहीं चला, पर मैं आपको बता दूं ये चौदह लेन नहीं है, इसके दोनों बाजू में ढाई ढाई मीटर साइकिल ट्रैक है और डेढ़ डेढ़ मीटर पैदल जाने के लिए रास्ता रखा हुआ है।
सा, जी साइकिल ट्रैक भी है।
हाँ, इस रोड पर डेढ़ मेगावाट सोलर पावर तैयार हो रही है, वर्टिकल गार्डन्स है, फाउंटेन्स है, पेड़ लगाए गए हैं। अब मैं पेड़ लगाने के लिए दिल्ली के लोगों को कहने वाला हूँ इस रोड पर आप ग्रीन बनाओ। और हमारा जो ईस्टर्न पेरिफेरल रोड है वहाँ चार मेगावाट बिजली तैयार हुई सोलर की, और उसमें चालीस हज़ार, ढाई लाख पेड़ लगाए गए, चालीस हज़ार ट्रांसप्लांट हुए और वहाँ तीस मोनामेंट्स है, कुतुब मीनार है, लाल किला है, इंडिया गेट है, गेटवे ऑफ इंडिया है, ताजमहल है और लॉन्स है, ताकि उसको हिस्ट्री के साथ जुड़ा है। उसके अंदर में एक म्यूजियम बना है टोल नाके के नीचे में, ताकि रोड में भी केवल प्रवास करना नहीं, रोड साइड एमिनिटीज़ है, टॉयलेट्स है, वॉशरूम्स है, पेट्रोल पंप्स है, होटल्स है, रेस्टोरेंट्स है, ताकि लोग वहाँ रह सकते हैं। 135 किलोमीटर में जाने में एक आनंद आएगा। आप कभी स्विट्ज़रलैंड में, यूरोप में प्रवास करिए बस में, छः छः घंटे करने के बाद भी आदमी नहीं थकता, पेट का पानी नहीं हिलता। और हमारे देश में भी ये हो सकता है, ये होना चाहिए, समय लगेगा पर सबके सहयोग से ये चित्र बदलेगा। अब मैं दिल्ली से मुंबई एक लाख करोड़ का हाईवे बना रहा हूँ। आपको आश्चर्य होगा कि दिल्ली से जो एग्जिस्टिंग हाईवे दिल्ली अहमदाबाद सूरत मुंबई, इस रोड को अगर हम हाईवे बनाते हैं तो लैंड कॉस्ट जो थी वो सात करोड़ रुपए पर हेक्टर थी। अब हम बैकवर्ड एरिया से जा रहे हैं, दिल्ली से हरियाणा का बैकवर्ड एरिया गुड़गांव से, वहाँ से राजस्थान का बैकवर्ड एरिया, दिल्ली से जयपुर जाएंगे, जयपुर से हर रिंग रोड से अलवर जाएंगे, अलवर से सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर से आगे वडोदरा जाएंगे। तो मध्य प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली और अपना ये और सब बैकवर्ड एरिया से जाएंगे। इसका परिणाम क्या पता है? डिस्टेंस सवा सौ किलोमीटर कम हुआ और लैंड एक्विजिशन कॉस्ट सोलह हज़ार करोड़ से कम हुई। और इस रोड की पहली शुरुआत पैंतालीस हज़ार किलोमीटर का पैकेज, पांच पैकेजेस वडोदरा टू मुंबई पंद्रह दिन में अवार्ड भी कर दिए हैं और पंद्रह दिन में काम की शुरुआत हो रही है। मैं इस साल के दिसंबर तक ये रोड के काम को शुरू करने का प्रयास करने वाला हूँ।
शायद यही वजह है सर कि आपकी सरकार एक बहुत पूर्ण आंकड़ा दे रही है कि हम हर दिन तकरीबन 27 किलोमीटर हम हाईवे का निर्माण कर रहे हैं। लेकिन सर विपक्ष कह रही है कि ये आंकड़े तो सब झूठे हैं, तीन को तेरह बनाने का काम सरकार कर रही है।
मुझे बताइए, मैं तैयार हूँ इंक्वायरी के लिए।
क्या जवाब है आपका?
ऑफिशियल गैजेट नोटिफिकेशन निकाल के हमने कहा सत्ताईस किलोमीटर, और अमेरिका और यूके स्टैंडर्ड से वो सौ किलोमीटर के ऊपर जाता है। जैसे पुराने सिस्टम में उनके में वैसे ही था। मैं लिस्ट आपको दे रहा हूँ, एक एक प्रोजेक्ट की लिस्ट दे रहा हूँ, मेरे से लिस्ट लेके जाओ और सत्ताईस का हिसाब निकालो, छब्बीस पॉइंट कुछ निकला हुआ है और उनको पहुँचा दो।
मैं तो सबको कहता हूँ, मेरे एक भी दावे को अगर आप झूठा साबित हुआ तो आप ब्रेकिंग न्यूज़ लगाओ, चर्चा करो मेरे से। मैं डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको जानकारी, गंगा की एक एक डिस्ट्रिक्ट की जानकारी आप आपके वार्ताहर भेजो वहाँ, आप शूटिंग करो और डिस्ट्रिक्ट वाइज चर्चा करो। मैं झूठ नहीं बोलूँगा, झूठा आश्वासन नहीं दूंगा। एक बात जरूर है कि मैं जब करोड़ों में बात करता हूँ तो जो लोग महाराष्ट्र में, जो मुंबई में लोग रहते हैं, वो मेरे ऊपर विश्वास रहते हैं क्योंकि उनको अनुभव किया है कि मैंने कहा वो सब किया है।
हम्म, तो लोग एक बार सोचते हैं।
वर्ली बांद्रा सीलिंक प्रोजेक्ट बनाया, मुंबई पुणे हाईवे बनाया, पचपन उड्डान पुल बनाया, तो ऊपर दिल्ली में अब विश्वास करते हैं, अब ये रोड हुआ तो अब करेंगे।
और अब तो आपने कह दिया कि सत्ताईस चालीस हो जाएगा, या आपने कहा है, मतलब टारगेट ही कह रही हूँ सर।
हाँ, चालीस मेरा टारगेट है और शायद शायद पैंतालीस होगा।
तो सर ये सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन आपको लगता है कि ये संभव है?
देखो, मैं आपको एक बात, एक आपको एक रिसर्च करने के लिए बोलता हूँ। जो चार साल में आपने मुझे सुना है, मैं आपको अनुमति देता हूँ, मैं नाराज नहीं होऊंगा। जो आपने मेरे को सुना है चार साल में, उसका रिकॉर्ड निकालो और जो नहीं हुआ है उसको छपवा दो। हर काम के लिए पूछो मुझे क्या हुआ है। मैंने कहा पिथौरागढ़ से मानस सरोवर का रास्ता, पूछो क्या हुआ है। मैं, मुझे बताइए चार धाम का क्या हुआ, मैं हर चीज़ का जवाब दूंगा। हाँ, ये भी है, कभी-कभी मुझे कोर्ट मना करती है, कभी ग्रीन जज काम खत्म था, मेरी अड़चने भी रहती है, पर मैं आपको हर चीज़ की जवाब दे सकता हूँ।
सर गंगा में क्या जवाब देने में थोड़ी अभी दिक्कत हो रही है सरकार को?
कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है।
तीन दशक से सर गंगा गंगा एक समस्या बनी हुई थी सर, हम लोगों के लिए ये आस्था है, लेकिन सरकार के लिए एक लक्ष्य था, एक सपना था कि इसे साफ करना है।
देखो, मैं आपको बता, देखो,
कहाँ तक साफ हुई सर गंगा?
देखो पुराने सरकार के बारे में मैं टिप्पणी नहीं करूंगा, पर मैं कहूंगा कि अब गंगा के हमारे काम का मीडिया परफॉर्मेंस ऑडिट करें। गंगा में हम 210 प्रोजेक्ट कर रहे हैं जल शुद्धिकरण के, उसमें से 41 प्रोजेक्ट उत्तराखंड में हैं। मैं अभी आपको इंटरव्यू के बाद लिस्ट दे दूंगा प्रोजेक्ट की, और 41 ही प्रोजेक्ट शुरू हो गए। दिल्ली में 11 या 12 प्रोजेक्ट हैं, सात शुरू हो गए। परसों मीटिंग हुई, सब लाइन पे लग गए। पंद्रह डेढ़ महीने में केजरीवाल जी थे, दिल्ली के अधिकारी थे, वो भी प्रोजेक्ट शुरू हो जाएंगे। कानपुर में सात है, पाँच शुरू हो गए। वहाँ पटना में ग्यारह है, सात शुरू हो गए। वाराणसी में पाँच है, चार शुरू हो गए। मुझे बताइए, मैं आपको गंगा में 210 प्रोजेक्ट थे, सैंतालीस प्रोजेक्ट पूरे हुए, 105 प्रोजेक्ट चल रहे हैं और करीब 40 से 45 प्रोजेक्ट टेंडर प्रोसेस में है और 10 से 15 डीपीआर मोड में है। और गंगा और गंगा की 40 ट्रिब्यूटरीज, नाले और नदियों का ये लेखा जोखा है। मैं स्टेट वाइज, डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको लिस्ट देता हूँ, आपके रिपोर्टर को भेजिए, फोटो निकालिए, अगर नहीं होगा तो मुझे पूछिए।
सर इस आरोप का क्या कि जो नमामि गंगे के लिए जो फंड दिया गया था उसमें से अभी तक फिफ्टीन परसेंट ही खर्च सरकार कर पाई है, क्या सच्चाई है इस, इसके पीछे क्या सच है?
देखिए, ये आरोप, देखिए पहली बात तो ऐसी है कि कोई भी चीज़ करने के पहले लैंड एक्वायर करनी पड़ती है, फॉरेस्ट इन्वायरमेंट्स का क्लियरेंस लेने पड़ते हैं, फिर उसके लिए जगह के बारे में कोई प्रॉब्लम है वो सॉल्व करने पड़ते हैं। और ये सब काम उमा भारती जी ने बहुत ईमानदारी से किया है। उनके किए हुए काम के बेस पर मैं आगे जा रहा हूँ। उन्होंने भी काम नहीं किया ऐसा आरोप करना अन्यायकारक है, और वो जो काम है मैं आगे ले जा रहा हूँ। तो कोई भी काम शुरू होने के लिए जो इनिशियल स्टेज में ये तो पैसे कहाँ खर्चा होगा, अब काम शुरू हुआ है अब इस साल तीन चार हज़ार करोड़ हम खर्चा करेंगे, अगले साल सात आठ हज़ार करोड़, जब काम पूरा होगा तो पैसे देंगे। तो जब काम मशीनरी आती है, कंस्ट्रक्शन होता है, तो ज़्यादा पैसा लगेगा। काम शुरू होने के लिए मोबिलाइजेशन एडवांस के बिना क्या होगा? तो ये काम की मैंने जो ब्यौरा दिया है आप चेक करो। और ऐसा तो नहीं खर्चा करना है नहीं किसी को पैसे बांट देना, अगर वो काम करेंगे उस प्रमाण में देना पड़ेगा।
तो आपकी जो सोच है सर अभी करंट गंगा को लेकर कि पहला स्टेप आप कब तक देख रहे हैं कि हम पूर्ण किया हुआ देखेंगे?
देखो, मैंने आश्वासन दिया है कि मार्च 19 एंड होने के पहले गंगा की सीओडी बीओडी लेवल स्टैंडर्ड 70 से 80 परसेंट सुधार होगा। और अभी अब चार तीन महीने के पहले एक अंग्रेजी लीडिंग अखबार ने छः कॉलम की न्यूज़ बनाई थी और उसने ये कहा था कि गंगा के सीओडी बीओडी लेवल में काफ़ी सुधार हुआ है। फिर भी मैं उससे समाधानी नहीं हूँ और काम करना है। ये जो 105 प्रोजेक्ट है ये पूरे होंगे तो नेचुरली इसमें काफ़ी सुधार होगा। दूसरा, मैं अब इस प्रोजेक्ट में इंडियन ऑयल्स के साथ मथुरा में प्रोजेक्ट कर रहे हैं, वो भी उसका भी सब प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। अब मैं उनको कह रहा हूँ इंडियन ऑयल को कि इसमें मीथेन निकलता है, मीथेन से सी ओ टू अलग करके बायो सी एन जी निकाल कर ये गंगा के किनारे पर दस हज़ार बसेस चल सकती है। मैं आपको देता हूँ, आप सरकारी कंपनी, आप निकालो सी एन जी और ये इम्पोर्ट सब्सटीट्यूट कॉस्ट इफेक्टिव और पोल्यूशन फ्री है। तो नई नई टेक्नोलॉजी लाई है, गंगा में प्लांटेशन करने की योजना बनी है, गंगा में फिशिंग होगा, गंगा में टूरिज्म होगा, रिलीजियस टूरिज्म होगा, क्रूज आएंगे। और मैं और एक काम अभी तक नहीं कर पाया हूँ, सेकंड फेज में करना है कि मैं चाहता हूँ गंगा पूरे साल भर मई में भी, अप्रैल मई में भी एक अविरल धारा दिखे। और इसलिए गंगा के ऊपर जितने पावर प्रोजेक्ट है अब नए को परमिशन नहीं मिलेगी। अब वो प्रोजेक्ट में और बाकी गंगा के पानी को सिंक्रोनाइज करके टेक्नोलॉजी के साथ क्या साल भर हम एक आधा मीटर का एक मीटर का ड्राफ्ट मेंटेन कर सकते क्या मई जून में? इसका टेक्निकल अध्ययन शुरू है, इसके लिए भी हम कोशिश करेंगे।
सर 10 ऐसे शहरों को आपने शायद मार्क किया है जो सबसे ज़्यादा गंगा को में प्रदूषण फैलाने का काम करती है, तो क्या इस दौरान आपको राज्यों से भी बातचीत करने में कुछ दिक्कत आ रही है? ये भी एक धीमा, धीमी गति की वजह हम मान सकते हैं।
देखिए देखिए दस शहर है जिसमें कानपुर सबसे बड़ा है, सत्तर परसेंट गंगा का पोल्यूशन ये दस शहर करते हैं। अब इसको हमने आइडेंटिफाई किया और हम काम कर रहे हैं। दूसरी बात, प्रॉब्लम्स है। अब ये भी है कि ये स्टेट सब्जेक्ट है तो वहाँ उनके सिवा काम नहीं होता, मैं डायरेक्ट काम नहीं कर सकता। मैं राज्यों के मंत्री को बुलाता हूँ, कभी प्रेम करता हूँ, कभी डांटता हूँ, कभी करता हूँ, पर करते हुए देखो मैं एक बात बताता हूँ, मैं मुझे रोना पसंद नहीं। आ, मैं हर, हर समय एक बात को, there are some people who convert problems into opportunities and there are some people who convert opportunities into the problems. तो मैं समस्या में रोता नहीं, मैं बोलता हूँ काम करो, मार्ग निकालो, इशू को सॉल्व करो, पॉजिटिव एटीट्यूड रखता हूँ और हर आदमी से काम लेने की कोशिश करता हूँ। अब मुझे लगता है कि इससे सफलता मिलती है। मैं सब राज्य सरकार के सहयोग में भी, केजरीवाल जी हमारे विरोधी हैं, मैंने उन राजनीति नहीं की काम में, मैंने उनको बुलाया, साढ़े तीन घंटे बैठे हो, एक एक प्रोजेक्ट का रिव्यू हुआ। उनको मैंने कहा कि आपके यहाँ स्टेट में ये सुधार करिए, उन्होंने कहा अगले बोर्ड मीटिंग में लाइए और उसको सुधारिए। मैंने बोला मैं उनको पैसे की कमी थी, मैंने बोला मैं आपको मदद करता हूँ। तो जहाँ जहाँ मैं कर सकता हूँ इसमें मैंने राजनीति मिक्स नहीं की किसी के साथ। ममता जी को मैंने कहा आपको बोलो जो पैसा चाहिए मैं देता हूँ, आप, आप काम करो।
दिल्ली में सर रिवर फ्रंट का सपना कब तक साकार होगा, जिसकी चर्चा भी आप करते रहे हैं?
देखो दिल्ली में डीडीए सात आठ सौ एकड़ में एक रिवर फ्रंट तैयार कर रहा है, पर यमुना का रिवर फ्रंट पैंतीस किलोमीटर का है। अब मेरे मन में एक एम्बिशन है, ये घोषणा नहीं, ये कमिटमेंट नहीं, नहीं तो गडकरी ने बताया किया नहीं, ये मत छापना। तो मैंने पहले, मैं सिंगापुर गया, वहाँ मैंने एक गार्डन देखा रिक्लेमेशन किए हुए लैंड पर, और उसके जाने का टिकट सात छः सौ और हज़ार रुपये है। बहुत सुंदर गार्डन है। अब दिल्ली के जनता को ऑक्सीजन के लिए एक बड़ा गार्डन प्लेस बने, यमुना का फ्रंट बांधे जैसे हमने साबर साबरमती में किया है या विदेशों में है, और उसमें इनलैंड वाटरवेज ड्रेजिंग का काम इनलैंड वाटरवेज करेगी, डीडीए हज़ार एकड़ डेवलप करे, बाकी को हम पीपीपी बीओटी बेसिस पर एक पाँच छः हज़ार करोड़ का प्रोजेक्ट तैयार हो, वहाँ लोग पार्किंग प्लेसेस रहेंगी, थोड़े बहुत खाने पीने की सुविधाएं रहेगी, बाकी कमर्शियल नहीं होगा। और दिल्ली के लाखों लोग गार्डन में घूमेंगे, ट्रैक पर दौड़ेंगे, लॉन में बैठेंगे, शुद्ध हवा लेंगे, यमुना का पानी पूरा शुद्ध होगा। और फिर यमुना में हवाई जहाज़ उतरेगा पानी पर, हमारे इस पे, और पानी पर उतर के हवाई जहाज़ में बैठकर आप आगरा जाओगे, आगरा के पीछे में उतरोगे। मैं जितने सपने दिखाता हूँ उतने सपने पूरे होते हैं। लोगों को सपने दिखाने वाले नेता अच्छे लगते हैं, पर दिखाए हुए सपने पूरे नहीं करते उनके लोग पिटाई करते हैं।
अच्छा, फिर सी प्लेन, फिर आपने आगे फिर चर्चा की थी, फिर कहाँ गया?
लाया पूरा सी प्लेन ट्रायल हो गया, अभी एटीसी ने नियम बनाया, फाइनल पंद्रह बीस दिन में मीटिंग होगी और हम लोग टेंडर निकालेंगे और सी प्लेन अलाउ करेंगे। आप ये यमुना से उतरोगे तो लखनऊ के कोई नदी में उतर जाएंगे, गोमती में, गोमती से निकालो वाराणसी उतरोगे, वाराणसी निकलोगे कोई तालाब में उतरोगे, वहाँ से कोई इरिगेशन डैम में डूबोगे। अब ये ये और कई मुंबई के गिरगांव चौपाटी से निकलेंगे तो हाँ, हमारे शिरडी के एयर स्ट्रिप पर उतर गए, एम्फीबियस प्लेन है। मैंने उसकी ट्रायल ली, मैं बैठा, प्रधानमंत्री बैठे, आठ लोग अठारह लोग, मैं उसकी सर्विस चालू करना चाहता हूँ। तो ये जो कंसेप्ट है इसमें एक बात जरूर है, ये जो रोडें डालने का काम जो करती है माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी एनजीओ के नाम पर, देखो मैं इन्वायरमेंटलिस्ट हूँ, मैं सब पानी शुद्ध कर रहा हूँ। मैंने मुंबई में अपने पोर्ट को एक पानी गंदा बूंद नहीं जाना चाहिए। मैं छः हज़ार किलोमीटर पेड़ लगा रहा हूँ, अभी हमने ढाई लाख पेड़ लगाए, मैं चालीस हज़ार पेड़ ट्रांसप्लांट हूँ, मैं इन्वायरमेंट के विरोध में हूँ। और ये माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी एक पेड़ नहीं लगाते, केवल कोर्ट में जाके ऑब्जेक्शन लेते और ये पूरे काम बंद पाड़ते। ये क्या है मुझे बताओ। अभी स्ट्रेटेजिक रोड है ये हमारा जो चार धाम का है, वो दिल्ली, वो चाइना के सीमा को पहुंचने वाला, इतने सुरक्षा का मत हो, उसको अड़ंगा डाल दिया।
अब वो मुझे बताओ, इतना बड़ा हादसा हुआ, इतने लोग मरे, हम नया ऑल सीजन रोड बना रहे बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री के लिए, आप हमको सजा दो ना। अगर हज़ार पेड़ तोड़ेंगे तो दस हज़ार लगाने के तो हम गिन के देंगे, नहीं लगाएंगे तो पैसे वसूल करो, दंड करो। पर रोड बनाने में कुछ जगह तो लेना ही पड़ेगा फॉरेस्ट। अब फॉरेस्ट का कवरेज 21 परसेंट से 22 परसेंट बढ़ा है। आप ऐसी कोई पॉलिसी लाओ कि फॉरेस्ट का कवरेज बढ़ा है आपने, जितना मिनिमम उससे बढ़ा है, पचास परसेंट आप पेड़ काटो, काम करो, फिर बढ़ाओ पचास टक्के करो। आज मुझे बताइए, मुझे आप, आपको पूछना चाहता हूँ, इस देश में चालीस हज़ार की लकड़ी इंपोर्ट होती है। आपका कोई भी न्यूज़ प्रिंट निकालो, पेपर निकालो आप, 90 परसेंट न्यूज़ प्रिंट इंपोर्ट होती है। अगरबत्ती की काड़ियाँ चार हज़ार करोड़ की इंपोर्ट होती है। पेपर पल्प पैंतीस हज़ार करोड़ का इंपोर्ट होता है। सवा लाख करोड़ देश के बाहर जा रहे हैं। आप किसानों को अलाउ करो। अभी बाम्बू में हमने ग्रास करके अलाउ किया, मैं बाम्बू लगाने की बात कर रहा हूँ। हमारे देश में पेपर पैदा होना चाहिए, लोगों को रोजगार मिलेगा। हम क्यों इंपोर्ट कर रहे हैं और इस प्रकार के कानून बनाकर सब बंद कर रहे हैं? कितने लोगों का रोजगार हमने छीन लिया है, हमारी इकोनॉमी कैसे आगे जाएगी? देखो, हमको इन्वायरमेंट भी चाहिए, इकोलॉजी भी चाहिए और विकास भी चाहिए, और दोनों के बीच में संतुलन चाहिए। फॉरेस्ट एक परसेंट से बड़ा है और आप अलाउ करो ना। आप एक राज्य को कहो कि तुम्हारा राज्य का फॉरेस्ट सत्रह परसेंट है, ये मिनिमम अठारह परसेंट होना चाहिए। अठारह परसेंट के ऊपर समझो एक परसेंट आपने बढ़ाया तो आधा परसेंट आपको काटने की अनुमति, आने की जरूरत नहीं आपको। ये पर हम सैटेलाइट से चेक करेंगे और आप अगर सत्रह पे आएंगे तो हम अनुमति नहीं देंगे आपको, आपको दिखाना पड़ेगा। आज महाराष्ट्र में साढ़े चार करोड़ ट्री लगाई है सुधीर मुनगंटीवार ने और ईटैक किया उसको। अब महाराष्ट्र में किसान ट्री लगा रहे हैं, मैं बाम्बू लगाने की बात कर रहा हूँ, इससे इन्वायरमेंट भी बचेगा, रोजगार भी निर्माण, बाम्बू से इथेनॉल तैयार होगा। क्यों हम सत्तर सत्तर हज़ार करोड़ रिफाइनरी डाल रहे हैं? हम पूरे नॉर्थ ईस्ट में बाम्बू काट कर इथेनॉल बनाएंगे तो पेट्रोल के बजाय इथेनॉल आज जो भाव बढ़ रहे हैं, ये सवाल नहीं आएगा। देश के किसानों को और उनके बेटों को रोजगार मिलेगा।
नितिन जी, इतना बताने के बाद भी आखिरी सवाल है मेरा आपसे करना चाहूँगी कि विपक्ष ये आरोप लगा रहा है कि अब तो 2019 के लिए सरकार के पास कोई मुद्दा ही नहीं है। क्या सचमुच मुद्दा नहीं है या फिर उनके आरोपों का जवाब क्या है?
देखो, विपक्ष के पास कोई मुद्दा न होते हुए आरोप करना, यही तो विपक्ष का मुद्दा है। यही विपक्ष कहता था कि जेडीयू, जय जनता दल जो है, ये कर्नाटक वाला, ये तो बीजेपी की बी टीम है। यही आरोप राहुल गांधी ने लगा। अब हमारे बी टीम के साथ अलायंस बनकर बी टीम का मुख्यमंत्री पर काम कर रहे हो। देखो, सवाल ये कि विपक्ष ने, देखो, हम काम पे लड़ रहे हैं चुनाव, जात पंथ धर्म भाषा इसके आधार पर किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे।
मुद्दा क्या है सर आपके पास?
सबको गैस सिलेंडर मिलेंगे, सबको सेगड़ी मिलेगी, सबको इंश्योरेंस मिलेगा, सबको रोजगार मिलेगा। जात पंथ धर्म भाषा कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। सबका साथ सबका विकास।
मतलब सड़कों का जाल बुनना आपका सपना है और हजारों करोड़ों सुनने में तो खैर काफ़ी ज़्यादा लग रहा है, लेकिन हम उम्मीद करेंगे कि जो आप सोच रहे हैं वो जल्दी पूरा हो और जनता को उसका फ़ायदा मिले। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए। तो हमारे साथ है केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी।
नमस्कार।
सड़क एवं परिवहन एक ऐसा मंत्रालय है जिसका फ़ायदा सीधा आप तक पहुंच रहा है और बीते चार सालों में अगर देखा जाए तो सरकार तो अपनी तरफ से बता रही है, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि आप महसूस कर रहे होंगे कि इस डिपार्टमेंट में सचमुच काम हुआ है और फ़ायदा आप तक पहुंच रहा है। आप आगे भी देखते रहिए लोकसभा टीवी।